Hi people, welcome back to my channel Dhun Priya Ki entertainment। मैं हूं प्रिया। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। गाइज़, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही प्यारी सी मेमोरी जो मेरे दिल के बहुत करीब है। और आज मैं जा रही हूँ दर्शन के लिए बहुत ही प्यारी जगह। और गेस कीजिए ये जगह कौन सी है। और दोस्तों, कहते हैं कि आज भी इस मंदिर में भगवान शिव माता पार्वती जी के साथ आते हैं रात्रि में और दोनों मिलकर चौपड़ खेलते हैं। तो बताइए ये कौन सा टेंपल है? बहुत ही फेमस टेंपल है। और फ़िलहाल मैं पहुंच चुकी हूँ गाज़ियाबाद स्टेशन पर। अभी ट्रेन नहीं आई है टाइम पे और हम लोग ट्रेन का वेट कर रहे हैं। करीब यहाँ से 900 किलोमीटर की दूरी अभी हमें तय करनी है आगे। दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं omkareshwar, वही है धाम जहाँ बन जाते हैं सबके बिगड़े काम। Har har mahadev. दोस्तों, omkareshwar टेम्पल 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। तो आइए चलते हैं narmada मैया के उस पार जहाँ बसा है शिव shambhu का omkareshwar धाम। दोस्तों, आप लोगों में से कितने लोग गए हैं omkareshwar धाम, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो हम लोग पहुंच गए हैं omkareshwar घाट।
Hello, this is Omkareshwar Narmada Ghat. And it is beautiful nature.
पहाड़ के ऊपर जो आपको मंदिर दिखाई दे रहा है वही है omkareshwar बाबा। हम लोग ऊपर जाएंगे दर्शन करने के लिए। दर्शन करने से पहले हम लोग आए हैं narmada मैया में डुबकी लगाने के लिए। यहाँ का जो नेचर है बहुत ही प्यारा है और ये जो मंदिर है ऊपर पहाड़ पर है। हम लोग पहाड़ से नीचे उतर के आए हैं पहले स्नान करने के लिए, उसके बाद फिर दोबारा से ऊपर जाएंगे और गुफा में जाके दर्शन करेंगे।
भगवान bholenath की इस नगरी में आके ऐसा लगता है कि कभी अपने शहर वापस जाए ना। और माँ narmada का यह जल इतना शीतल है, इतनी शांति है यहाँ पर, लगता है यहीं सुकून से काफ़ी देर बैठे रहें, पानी में पैर डालकर बहुत ही अच्छा लगता है, मन को बहुत शांति मिलती है। दोस्तों, मंदिर के अंदर कैमरा अलाउ नहीं है, इसलिए मैं वहाँ की पिक्चर्स क्लिक नहीं कर पाई, लेकिन ये हैं omkareshwar भगवान। मेरे दर्शन बहुत अच्छे से हुए। भगवान जब भी बुलाते हैं तो मैं पहले से ही कहती हूँ कि भगवान अगर आप बुला रहे हैं मुझे तो मुझे दर्शन अच्छे से कराइएगा, और मेरे दर्शन सच में बहुत अच्छे हुए। और यहाँ आके ऐसा लगता है कि भगवान के सामने जब सर झुका लिया है तो सारे कष्ट मिट जाएंगे। और आपको एक बात और बताती हूँ, जो मंदिर की संरचना है ये पूरी om की शेप में है। अगर आप देखेंगे पूरे जो narmada घाट है, पूरा जो मंदिर बसा हुआ है पहाड़ों पर, उसकी जो पूरी संरचना है वो om की शेप में है अपने आप में। तो ऐसा लगता है कि महादेव खुद विराजमान हैं, साक्षात हैं। यहाँ आकर बहुत शांति मिलती है और ऐसा लगता है कि भगवान से अगर कोई अपनी प्रेयर करेंगे कि हाँ भगवान ये मेरी मुराद पूरी हो जाए, तो वो ज़रूर होती है। आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है omkareshwar जाके, मुझे ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, धीरे धीरे रात हो चली है और अब हम भी निकलेंगे। अगला दर्शन mahakaal का दर्शन है ujjian नगरी में, और यहाँ पर shiv जी माता पार्वती जी के साथ आने वाले होंगे। ऐसा माना जाता है कि omkareshwar धाम में shiv जी माता पार्वती जी के साथ आते हैं रात्रि के समय, और जो पंडित जी हैं यहाँ के मंदिर के, वो चौसठ सजाते हैं और माना जाता है कि shiv जी माता पार्वती जी के साथ आते हैं और जब पंडित जी सुबह द्वार खोलते हैं तो चौसठ पूरा बिखरा हुआ होता है, और मैं भी ऐसा मानती हूँ। सो गाइस गाइस कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बोलिए ज़ोर से Har har mahadev.